नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आंचल और आप देख रहे हैं the Bharat show. Elvish Yadav की जमानत तो हो गई, लेकिन वो अपने घर नहीं जा पा रहे हैं। अब ऐसे में उनके फैंस थोड़ा दुखी नजर आ रहे हैं। उम्मीद उन्हें है कि जल्द ही Elvish Yadav अपने घर जाएंगे, लेकिन सवाल वो ये खड़ा कर रहे हैं कि जब जमानत हो गई तो Elvish Yadav को घर क्यों नहीं भेजा जा रहा है। और कई मीडिया रिपोर्ट्स में ये दावा भी किया जा रहा है कि Elvish Yadav इस बार की Holi अपने घर वालों के साथ नहीं मना पाएंगे, और अगर नहीं मना पाएंगे तो इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह क्या है, कौन है वो जिसकी वजह से Elvish Yadav अपने घर नहीं जा पाए जबकि जमानत उनकी हो गई। तो चलिए विस्तार से इस बारे में आपको बताते हैं और क्या कुछ अपडेट Elvish Yadav को लेकर है इसके बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि maneka gandhi versus elvish yadav case में Elvish Yadav को जमानत मिल गई है। नोएडा कोर्ट से Elvish Yadav को Bail मिलने के बाद परवाना जेल पहुंचता है तो वहां पर जेल प्रशासन रिहाई से इनकार कर देता है, जिसके बाद सवाल ये खड़े होते हैं कि Elvish Yadav को जेल से बाहर क्यों नहीं आने दिया जा रहा है। हालांकि उम्मीद यही जताई जा रही थी, क्योंकि Bail मिलने के बाद हम भी यही उम्मीद कर रहे थे कि Elvish Yadav अपने घर पहुंच रहे होंगे, जेल से वो बाहर आ गए होंगे, लेकिन अचानक से यह खबर आती है कि अब Elvish Yadav की रिमांड गुरुग्राम पुलिस लेगी। तो चलिए बताते हैं कि कौन सा वो मामला है जिसकी वजह से Elvish Yadav की रिमांड गुरुग्राम पुलिस ले रही है और Elvish Yadav जेल से बाहर कब आएंगे। दोस्तों आपको याद होगा Elvish Yadav को जब नोएडा पुलिस 17 मार्च को गिरफ्तार करती है, उससे पहले Elvish Yadav का एक Social मीडिया पर वीडियो वायरल हुआ था। वो वीडियो हमने भी आपको दिखाया था। वीडियो में Maxtern जो कि एक यूट्यूबर हैं, वो और Elvish Yadav दोनों मारपीट करते हुए नजर आए थे। दरअसल Maxtern के तरफ से कुछ ऐसी चीजें Elvish Yadav को लेकर कही गई जो Elvish Yadav को पसंद नहीं आई। उसके बाद दोनों के बीच में झड़प हो गई थी। उस वीडियो के सामने आने के बाद IT cell से लेकर लेफ्ट विंग के जो तमाम लोग हैं वो Elvish Yadav के खिलाफ जमकर प्रोपेगेंडा फैला रहे थे। हालांकि बाद में Maxtern के साथ Elvish Yadav की सुलह हो गई, भाईचारा ऑन टॉप के साथ उनकी तस्वीर भी सामने आ गई। Elvish Yadav के न्यू सॉन्ग में Maxtern नजर भी आ रहे हैं। दोनों के बीच में किसी भी तरीके से कोई कड़वाहट नहीं है। Elvish Yadav के साथ Maxtern की पूरी फैमिली जो है वो नजर आई और वो किस तरीके से Elvish Yadav की फैन है ये भी दिखाई दिया। लेकिन कुछ लोग अपनी टीआरपी के लिए, कुछ लोग अपने पूरा, एक तरीके से जो उनका मकसद था उसे, उसे पूरा कराने के लिए, इस पूरे मामले को भुनाने के लिए जमकर नफरत फैलाते हैं, प्रोपेगेंडा Elvish Yadav के खिलाफ किया जाता है। इतना ही नहीं, Maxtern को भड़काकर FIR भी दर्ज करवा दी जाती है। कौन-कौन इनमें शामिल हैं वो आप सभी जानते हैं, बताने की जरूरत नहीं है। और जब उस वक्त हमने ये वीडियो दिखाया था और ये बताया था कि दोनों के बीच में झड़प हुई है, किसी एक की नहीं बल्कि दोनों की गलती है, जिसके बाद जमकर हमारे वीडियो पर रिपोर्ट मारी गई। यहीं तक नहीं बल्कि तमाम तरह के नफरती मैसेज जो हैं वो भी हमारे डीएम में आए और कुछ लोग जो हैं वो हमारे खिलाफ Social मीडिया पर बातें भी लिखते हुए नजर आए। लेकिन हमने तो बस सच दिखाया था और अब उस सच को अगर देखा जाए तो वो नजर भी आ रहा है।
कि गलती दोनों की थी, चाहे वो elvish yadav हो या Maxtern, और इसीलिए दोनों के बीच में सुलह भी हो गई और अब वो पूरा मामला जो है वो रफा दफा हो गया है। लेकिन FIR दर्ज हो गई है, तो अब उस पूरे मामले में गुरुग्राम पुलिस elvish yadav से पूछताछ करना चाहती है। एक तरीके से elvish yadav को फंसाने की ये दूसरी चाल है और इसीलिए elvish yadav की रिमांड मांगी गई है। ये नोटिस जो है elvish yadav के खिलाफ 18 मार्च को ही आया था कि पूछताछ करना चाहती है गुरुग्राम पुलिस, लेकिन उस वक्त elvish yadav न्यायिक हिरासत में थे और इसीलिए अब जब वहां से जमानत मिली तो अब रिमांड गुरुग्राम पुलिस चाहती है। अब ये पूरा मामला जो है वो पहुंच गया है Gurugram Court में। अब Gurugram Court ही तय करेगा कि आगे इस मामले में क्या होता है, लेकिन इस मामले में कोई दम नहीं है। जब दोनों पक्षों के बीच में सुलह हो गई है तो अब इस पूरे मामले में किसी भी तरीके से elvish yadav को कोई भी जो फंसाने की चाल चली जा रही है वो फंसा नहीं सकते। तो जल्द ही elvish yadav को इस मामले में भी बरी कर दिया जाएगा। हालांकि दूसरे वाले मामले में अभी भी elvish yadav को बरी नहीं किया गया है, बल्कि जमानत मिली है। पचास हजार के बॉन्ड पर जमानत दी गई है।